हेलो फ्रेंड्स, चलिए question number 58 of chapter 5 admission of partner को स्टार्ट करते हैं यहाँ से। A and B are carrying on business in a partnership and sharing profit and losses in the ratio three ratio two. Their balance sheet as a 31st March 2021 stood as. अब देखिए यहाँ पर ये छोटी सी Balance Sheet दे रखी है, इसमें हमें यहाँ पर दो चीज़ों को ध्यान में रखना है बेटा। एक तो आपके पास यहाँ पर ये जनरल रिजर्व दिया हुआ है और यहाँ पर ये goodwill दे रखी है जो पहले से हमारी Balance Sheet में है। आपको इन दोनों को यहाँ से हटाना है, ये आपको अच्छे से मालूम है यहाँ से आपको क्यों हटाना है, ठीक है। जब भी हम लोग admission की बात करते हैं, चेंजिंग profit-sharing ratio की बात करते हैं, तो ये जो partner से रिलेटेड चीज़ें होती हैं इनको हम लोग अपनी Balance Sheet में से अब हटा देते हैं। They admit C into partnership on 1st April 2021 and give him 1/8 share in future profit on the following terms. तो देखिए क्या-क्या terms हैं। Goodwill of the firm be valued at twice the average of the last 3 years profit, which amounted to 21,000, 24,000 and 25,560. तो यहाँ पर अब हमें goodwill की वैल्यू निकालनी पड़ेगी पहले। C is to bring cash for the amount of his share of goodwill. इसके साथ साथ हमें C का भी शेयर निकालना पड़ेगा कि वो कितना goodwill लेकर के आएगा। C is to bring cash 15,000 as his capital, और 15,000 रुपए का यहाँ पर एक capital का अमाउंट हमें बता दिया है। Pass journal entries recording these transactions, draw out the balance sheet of the new firm and determine new profit-sharing ratio. तो तीन काम आपको करने हैं, जनरल एंट्रीज बनानी है, Balance Sheet बनानी है और नया profit-sharing ratio निकाल करके बताना है बेटा। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को किस तरह से करना है बेटा। तो बच्चे सबसे पहले इस क्वेश्चन में हम लोग क्या करेंगे, छोटी-छोटी सी वर्किंग्स हैं वो कर लेते हैं, राइट। जैसे कि हमें कैलकुलेशन करनी है goodwill की, तो कैलकुलेशन ऑफ goodwill या फिर इसको वैल्यूएशन ऑफ goodwill भी लिख सकते हैं हम लोग, ठीक है। तो देखिए अब हमें यहाँ पर क्या लिखना है, एवरेज प्रॉफिट हमें पहले निकालना पड़ेगा, क्योंकि एवरेज प्रॉफिट मेथड से हमें बता रखा है। तो यहाँ पर हमें 3 साल का प्रॉफिट दिया है जिसमें 21,000 रुपीज़, 24,000 रुपीज़ और 25,560 रुपीज़ का प्रॉफिट दे रखा है बेटा। और अब है इसका जब एवरेज निकालेंगे तो ये आ जाएगा 7560 अपॉन 3, दैट इज 23520। तो ये तो हो गया बच्चे हमारे पास एवरेज प्रॉफिट। अब goodwill कैसे निकालते हैं, तो goodwill इज जो भी हमारे पास एवरेज प्रॉफिट आया यानी 23520 into number of year purchase, यहाँ पर ट्वाइस बोला था हमें तो इस 2, तो इसका मतलब जो हमारे पास goodwill की वैल्यू आ गई वो आ गई बेटा 47040। तो ये तो हो गई हमारी goodwill की वैल्यू। अब इसमें C का कितना शेयर है बेटा, तो C's share in goodwill, तो C का जो शेयर है बेटा वो 47040 इंटू जो इसका रेशियो हमें यहाँ पर दिया है, हमें जो profit-sharing ratio दिया है वो 1/8 है बेटा। तो इसके हिसाब से 5880 का अमाउंट उसको goodwill के लिए लाना पड़ेगा। तो चलिए एक तो ये वर्किंग हो गई। अब साथ साथ हम लोग इसके नया profit-sharing ratio भी हमसे मांगा है तो हम उसकी भी कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो यहाँ पर calculation of new profit-sharing ratio, new profit share, चलिए अब देखो बेटा, यहाँ पर क्योंकि आपको पहले से बता दिया गया कि सी का शेयर कितना, तो हमें बहुत ही सिंपल मेथड है, let profit equals to 1, C's share equals to 1/8। ये मेथड आपको अच्छे से आ चुका है बेटा, आपने बहुत सारे क्वेश्चन इसके पहले किए हैं हमने। तो रिमेनिंग जो शेयर है अब हमारे पास वो कितना है बेटा, 1 माइनस वन अपॉन एट, दैट इज सेवन एट्थ। ठीक है, अब इसमें ए का शेयर कितना हो जाएगा, तो A's new share would be, A new share would be कि सेवन अपॉन एट में से इसका जो profit-sharing ratio था पहले five upon five, three upon five था बेटा, तो उसके हिसाब से वो यहाँ से ले लेगा, तो ये हो गया इसका 21/40, राइट। इसी तरह से अब बी का न्यू शेयर निकाल लेते हैं हम लोग। B's new share would be seven upon eight into two upon five, that is fourteen upon forty. और सी का तो शेयर हमें गिवन ही है, तो सीज शेयर कितना है बेटा हमारे पास, सी का शेयर हमें गिवन है 1/8, और इसके डिनोमिनेटर्स को 40 करने के लिए हम इसको 5 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये आ जाएगा 5/40। तो जो नया रेशो हमसे मांगा था इसने वो क्या आ गया बेटा, तो न्यू रेशो इज 21 ratio 14 ratio 5। तो this is what the one of the part of the answer. ठीक है, तो ये तो हो गया हमारा न्यू profit-sharing ratio. इसी के साथ साथ हम लोगों ने यहाँ पर सी का goodwill का शेयर भी हम लोगों ने कैलकुलेट कर लिया। तो अब हम लोग अपनी जर्नल एंट्रीज को शुरू करते हैं बेटा। तो चलिए देखते हैं कैसे होगी जर्नल एंट्रीज। तो बेटा जर्नल एंट्रीज को जब हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करेंगे तो इसमें सबसे पहली बात जो आपको ध्यान में रखनी है वो क्या है कि अगर आपके पास कभी भी Balance Sheet के अंदर goodwill दे रखा हो, अगर आपको Balance Sheet के अंदर कभी भी goodwill दे रखा हो तो आपको पहले उसको राइट ऑफ कर देना बेटा, इमीडिएटली उसको राइट ऑफ कर देना। ठीक है, तो यहाँ पर मेरे पास 20,000 रुपये का ये goodwill का अमाउंट है, इसको राइट ऑफ करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे कैपिटल accounts को डेबिट करना पड़ेगा partners के, उनके ओल्ड रेशो में। तो चलिए वो ओल्ड रेशो में हम इसको जल्दी से एक एंट्री कर लेते हैं। पहली एंट्री जो हमारी होगी वो goodwill के राइट ऑफ की हो जाएगी इस बार। तो क्या होगा बेटा, एज कैपिटल अकाउंट को आपको यहाँ पर डेबिट करना है, बीज कैपिटल अकाउंट को आपको यहाँ पर डेबिट करना है टू goodwill अकाउंट। और goodwill की जो वैल्यू है हमारे पास वो कितनी है, 20,000 रुपीज़। ये जो Balance Sheet में 20,000 रुपये की goodwill है इसको जल्दी से जल्दी हमें हटाना पड़ता है। और किस रेशो में बेटा, इनके ओल्ड रेशो में, जो इनका अभी एग्जिस्टिंग रेशो है उसमें। तो इसके हिसाब से जो थ्री रेशो टू है इनका, तो 12,000 रुपीज़ डेबिट हो जाएंगे ए के अकाउंट में और 8,000 रुपीज़ डेबिट हो जाएंगे बी के अकाउंट में। तो यहाँ पर आप नरेशन क्या लिखेंगे, being old goodwill written off.
Old goodwill written off. तो ये होगा हमारा फर्स्ट एंट्री। सेकेंड एंट्री क्या करनी है, अब देखिए क्योंकि हम लोग अब Balance Sheet की चीज़ों को रिमूव कर रहे हैं तो यहाँ पर एक और कंपोनेंट हमारे पास गिवन था जो कि था जनरल रिजर्व। तो पहले हम इसको भी डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। ये जो बीस हज़ार रुपये का जनरल रिजर्व है कि हमें पार्टनर्स के बीच में उनके ओल्ड रेशो में बांट देना है बेटा, तो चलिए उसकी भी एंट्री कर देते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास जो एंट्री आ जाएगी वो आ जाएगी general reserve account debited rupees twenty thousand to A's capital account to B's capital account, और ये भी इनके ओल्ड रेशो में पड़ जाएगा, यानी ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ ए को मिल जाएगा और एट थाउजेंड रुपीज़ बी को मिल जाएगा। तो बीइंग जनरल रिजर्व डिस्ट्रीब्यूटेड, ये हो जाएगी हमारी सेकेंड एंट्री, राइट। अब देखो थर्ड एंट्री में क्या होगा। अब हम लोग बात करते हैं नए partner की। ये तो पुराने पार्टनर्स का हिसाब किताब हमने कर दिया। अब नए पार्टनर्स में क्या है, नया partner कुछ पैसे लेकर के आ रहा है, ठीक है, तो हम उसको रिसीव करते हैं पहले। तो कैश अकाउंट हमारा यहाँ पर अब डेबिट होगा। क्या क्या लेकर के आ रहा है पहले वो देख लेते हैं। एक तो वो अपना capital ले रहा है, तो सीज capital अकाउंट कितना capital लेकर के आ रहा है बेटा, फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज। क्वेश्चन नहीं गिवन है हमारे पास। टू प्रीमियम फॉर goodwill लेकर के आ रहा है इसके अलावा, तो प्रीमियम फॉर goodwill अकाउंट, अब देखिए कितना प्रीमियम लेकर के आ रहा है वो हम लोगों ने अभी भी कैलकुलेट किया था। सी अपने शेयर के लिए फाइव एट एट जीरो का प्रीमियम लेकर के आ रहा है बेटा, तो बस अब हमें उसी को यहाँ पर मेंशन कर देना है। तो फाइव एट एट जीरो, तो टोटल जो हमारे पास कैश आ गया वो आ गया बेटा twenty thousand eight eighty rupees का कैश। तो being cash brought by C, ठीक है, तो ये होगी हमारी थर्ड एंट्री। अब क्योंकि ये प्रीमियम फॉर goodwill आ गया तो ये भी हमें डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो इसको भी डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। तो यहाँ पर क्या आ जाएगी एंट्री, अब प्रीमियम फॉर goodwill अकाउंट को आप यहाँ पर डेबिट करेंगे फाइव एट एट जीरो टू, किसमें बेटा, ओल्ड पार्टनर्स के सेक्रीफाइसिंग रेशियो में, ठीक है। तो ओल्ड पार्टनर्स कौन कौन है, एस capital अकाउंट और बीज capital अकाउंट, बीज capital, और इनका सेक्रीफाइस कितना है, इनका सेक्रीफाइस भी बेटा वही होगा थ्री रेशो टू, राइट, क्योंकि यहाँ पर हमें बताया नहीं गया है और हमें सिंपल सा सी का शेयर बता दिया है, तो उस केस में वही उनका सेक्रीफाइसिंग रेशियो बन जाता है। तो उसको अगर मैं थ्री रेशो टू में डिवाइड करूंगा तो इनके पास आ जाएगा थ्री फाइव टू एट एंड टू थ्री फाइव टू का अमाउंट। चलिए, being premium for goodwill distributed, तो ये हो गई बेटे हमारी जनरल एंट्रीज। बस यही चार जनरल एंट्रीज हमें करने की जरूरत थी इस, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के अंदर। अब इसके बाद हमसे क्या मांगा है बेटा उसने, अब हमसे मांगी है एक Balance Sheet. तो चलो एक Balance Sheet बची है वो भी बना देते हैं जल्दी से। तो यहाँ पर जो हमारे पास अब Balance Sheet बनेगी बेटा, तो आप लोग मेरे साथ साथ शायद बना रहे होंगे इस क्वेश्चन को, तो जल्दी जल्दी से आप भी लेकर के Balance Sheet को फटाफट मेरे साथ साथ बना लें बेटा।
चलिए तो अब यहाँ पर देखिए इस Balance Sheet में हमें क्या-क्या करना है बेटा। अब आपके पास एक ओल्ड Balance Sheet पहले से दे रखी है, आपको उसी Balance Sheet को फॉलो करना है। देखो यहाँ पर क्या-क्या है। सबसे पहले यहाँ पर हमारे पास क्रेडिटर्स हैं, तो ये क्रेडिटर्स में कोई चेंज नहीं हुआ तो इनको एज इट इज लिख देंगे। जनरल रिजर्व हमारा डिस्ट्रीब्यूट हो चुका है, इसको नहीं लिखेंगे। और capital accounts, अब ये capital accounts को हमें अपडेट करना है, तो चलिए पहले लाइबिलिटी वाली साइड को लिख लेते हैं। तो क्रेडिटर्स है हमारे पास eleven thousand eight eighty rupees के, सबसे पहले आप ये लिखेंगे। तो यहाँ पर हो गया हमारे पास क्रेडिटर्स जिसकी वैल्यू है बेटा इलेवन थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़। इसके बाद हमारे पास आते हैं कैपिटल्स, capital accounts. कौन कौन से partner है हमारे पास? एक तो partner है ए। अब ए का जो Balance Sheet में हमारे पास capital दे रखा है बेटा, वो कितना दे रखा है? वो दे रखा है fifty one thousand four fifty rupees, fifty one thousand four fifty rupees. इसमें अब क्या ऐड हो गया, देखिए इसमें अब क्या क्या ऐड हो गया। अब आपको यहाँ पर जनरल एंट्रीज काम आएंगी, यहाँ पर अब आपकी जनरल एंट्रीज काम आएंगी। अगर पहले मैं ऐड की बात करूं तो उसमें ए को बारह हजार रुपये मिले थे बेटा जनरल रिजर्व के, तो ये ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ हमारे ऐड हो गए, यहाँ पर twelve thousand rupees general reserve के ऐड हो गए। प्लस और क्या मिला था ए को, ए को बेटा प्रीमियम फॉर goodwill मिला था यहाँ पर, तो प्रीमियम फॉर goodwill कितना था, थ्री फाइव टू एट, तो थ्री फाइव टू एट का अमाउंट यहाँ पर ऐड हो गया। लेकिन इसके साथ साथ, इसके साथ साथ आपने ए के अकाउंट को डेबिट भी किया हुआ है बेटा ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज से, किस काम के लिए, ओल्ड goodwill के लिए। तो ये ओल्ड goodwill का बारह हजार रुपये इसका माइनस हो जाएगा बेटा, तो यहां से ये माइनस हो जाएगा ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज। बस बेटा अब ये बन गया हमारा ए का capital. तो कितना हो गया अब हमारे पास ए का capital, अगर आप इसको कंप्यूट करेंगे तो ये आ जाएगा fifty four thousand nine seventy eight rupees का capital, राइट। अब बी की बात करते हैं। बी देखो, बी का जो पहले से हमारे पास capital है वो थ्री सिक्स सेवन फाइव जीरो का बेटा, राइट, ये हमें दिया हुआ है। और इसमें अब देखो बी को क्या मिल रहा है, बी को एट थाउजेंड रुपीज मिल रहा है जनरल रिजर्व का, और टू थ्री फाइव टू मिल रहा है प्रीमियम फॉर goodwill का। तो ये दोनों चीजें इसकी ऐड हो जाएंगी। तो यहाँ पर एट थाउजेंड प्लस टू थ्री फाइव टू और माइनस हो जाएगा जो हमने इससे goodwill चार्ज किया बेटा, यहाँ पर ये एट थाउजेंड रुपीज़, ये आठ हज़ार रुपये इसका यहाँ से माइनस हो जाएगा। तो बस इसका भी हम लोग टोटल कर सकते हैं। तो इसका जो टोटल आ रहा है बेटा वो आ रहा है three nine one zero two, right. अब तीसरा जो partner C आ गया वो तो अपना पंद्रह हज़ार रुपये का capital लेकर के आ रहा है, वो तो फ्रेश है बेटा, उसका कोई एडजस्टमेंट नहीं है। तो बस, तो यहाँ तक हमारी तो Balance Sheet यहाँ रेडी है। तो यहाँ पर लाइबिलिटी साइड में तो हमारे पास और कुछ नहीं है बेटा करने के लिए, तो आप इसको तो टोटल कर सकते हैं। चलो हम बाद में टोटल करेंगे, पहले हम लोग एसेट साइड पर आते हैं। अब एसेट साइड में देखें क्या क्या, यहाँ देखते हैं, पहले क्वेश्चन में देखते हैं। एसेट साइड में हमारे पास कैश है बेटा फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ का। तो चलो पहले कैश की वर्किंग कर लेते हैं। कैश में थोड़ा बहुत कैलकुलेशन होगा हमारा। तो फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ का हमारे पास यहाँ पर कैश है, प्लस अब इसमें हमारे पास कुछ कैश और आया था बेटा, तो देखें कितना कैश आया था।
कैश कितना आया था हमारे पास, यहाँ देखिए ये कैश अकाउंट की एंट्री करी थी आपने। जब नया partner आया था तो वो ये दो चीज़ें लेकर के आया था, टोटल 20,880 रुपीज़ लेकर के आया था। तो यहाँ पर आ जाएगा बेटा प्लस 20,880 रुपीज़, और ये जो टोटल बन जाएगा ये आ जाएगा 22,380 रुपीज़। तो ये हो गया हमारे पास कैश का अमाउंट। इसके अलावा तो बेटा सब कुछ एज इट इज़ आएगा। तो क्या क्या लिखा हुआ देखिए Balance Sheet में, एक तो लिखा है बेटा स्टॉक, कोई चेंज नहीं हुआ, 28,000 रुपीज़ था तो 28 का 28 ही रहेगा। इसी तरह से डेटर्स, डेटर्स का जो अमाउंट हमें दे रखा है वो दे रखा है 19,500 रुपीज़ का। फर्नीचर हमें दे रखा है, फर्नीचर, और फर्नीचर की वैल्यू है यहाँ पर बेटा 2500 रुपीज़ की। मशीनरी है एक, मशीनरी है, मशीनरी की वैल्यू है 48,500 रुपीज़ की। इसके अलावा एक goodwill है। अब goodwill तो हम लोग ऑलरेडी डिस्ट्रीब्यूट कर चुके हैं तो वो अब यहाँ पर दोबारा से नहीं आएगी, हमने उसको ऑलरेडी राइट ऑफ कर दिया है। तो बस बेटा अब हमें इसका टोटल करना है। तो Balance Sheet का जब मैं दोनों साइड का टोटल करूंगा तो दोनों साइड जो मेरा अमाउंट आ रहा है बेटा वो आ रहा है 1,20,880 रुपीज़। तो आप इसको चेक कर लें, आपका Balance Sheet मैच कर जाएगा बेटा। चलिए तो यहाँ पर हम लोगों ने बेटा इस क्वेश्चन को समझा। ये क्वेश्चन अब हमारा यहीं भी खत्म होता है। हम लोगों ने तीनों काम कर लिए हैं, Balance Sheet भी बना ली है, जर्नल एंट्रीज भी पास कर दिया है और न्यू profit-sharing ratio भी हमने क्वेश्चन ने जो मांगा था हमने उसको दिखा दिया है। तो चलिए ये हो गया बेटा question number 58। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Thank you very much.